कैसे हैं आप सभी मुझे आशा है कि आप सभी अच्छे होंगे और मज़े में होंगे अभी सुबह हो गई है और बाहर इतनी हवा चल रही है कि पुछिये मत पूरा कपड़े उड़के जा रहे है सब सामान उड़के जा रहा है मैं दिखाती हूँ बाहर का मौसम आपको बहुत ही सुहावना हो गया है चलिए मेरे साथ आप बाहर चलिए दिखाती है क्या रहे सामी देखिए बारिश के नहीं हो रही है यह बारिश हो रही है देखिए हवा भी बहुत चल रही है यह बारिश में यह देखिए सामने फुल पिंक और वाइट कलर के कौनसे फुले पता नहीं लेकिन बहुत ही प्यारे दिखते हैं बहुत ही सुन्दर दिखते हैं हुआ है पुआ है बीत थंड़ी हवा चल रही है और फंड़ी लग रही है नेरं इसलित प्यार अब कर दूंब अ कि को अ हमारे कपड़े सुक रहे हैं कपड़ेस हुखाने को जगह नाए तसकी आसवे आएं हमारे घर में आंग को चलिए मिलती हूं मैं आपको ठोड़ी दिर के बाद पूजा कर लेती हूं भगवान की और फिर हम बनाएंगे अच्छी-च्छी र्रैसिपी जो आपको भी पसंद आएगी जो आपको पसंद आएग luc Rise और आप भी बनना लेना, ठीक है तो, थोड़ देर के बाद मिलते हैं, फूजा हो गई है, खाना खाने दे, चलिए खाना खाने, तो ये कोथिम्बीर को मैं अभी इत्ता बारिक बारिक चौप कर रही हूं, कहीं चीद से, बारिक बारिक काट लेंगे, फिर इसकी वड़ी बना तो हमें ये तोड़ने के बाद ऐसा है, और ये काटने के बाद ऐसा है, पूरा कोथिम्बीर हम काट लेंगे, ये हैं हमारे इंग्रीडियेंट्स का राव मटेरियन, मनुका, प्याज, मिर्ची, लेसून, चाच मसाला, तिल, अजवाईन, किसावा नारियल, बेशन, पुरा ये चावल का आटा, भी हम इसमें मिक्स मैच करके कुछ बनाएंगे, और ये सबसे इंपॉर्टन चीज को थिम्बीर, तो सबसे पहले मैं चटनी का जो काम होता है, चटनी है, जो मिक्सर जार में पीस्ते, उसका काम करेंगे, तो स्टैंड रख देती हूँ सबसे पहले मैं यहां कर लेती हूँ, बारिक लैसुन, मैंने यहां, पी, चार, पाच, छे, साथ, आट, नो, गर्स, ग्याष, बारा, बारा, तेरा, मोटी-मोटी लैसुन की कल्याली है, एक पहले मिर्ची पाटेंगे, एक, दो, पी, चार, पाच, छे, साथ, आट, साथ मिर्ची ली है, साथ मिर्ची, साथ मिर्ची इसको खलका सा क्रश करना है, बारिक पेस्ट नहीं कर ले, यह प्रिपरेशनस है, ब्रेसिकी ताइम होने, स्टार्ट होने को टाइम है, यह एची क्रश कर लिए है मिर्ची, इसको में निकाल लेती हम, इसमें प्रेट में, यह सारा प्रेटेशन पीछे होता है, हम मिस कर देते हैं, इसे काम करते हैं किचन में ऐसे पता चलता है, वह एडिट करके, डालो, ना, तो जो पीछे की गडवड है, खाना पर समय की, आप पता नीचलती, तो भी इसमें डालती हूं, लसन को अच्छा बारिक पेस्ट करना है और निर्ची को हल्का सब्सक्राइब करना है इसलिए लसन की कलिया अब हम निकालेंगे यहां लसन की पेस्ट कोई हमको मिक्सर लेंके दोरे बाबा मिक्सर लेना है किसी तो पता होंगा कौनसा अच्छा है कौनसा नी वह थोड़ा सब्सक्राइब करिए क्योंकि लेना है तो अच्छा ही लेना है थोड़ा महेंगा लेना है तो आप उमें ब्राइंड सजेस्ट कर सकते हैं कि कौनसे ब्राइंड का मिक्सर अच्छा रहता है तो लसन की ऐसी पेस्ट कर ली मिर्ची की होगी अब इसको करना है चौप करेंगे इसको चौपर में इटम बारिट बारिट चौप करना है मेरी चापू पिल गड़ी चापू चापू पिल गड़ी इसमें डालने इसको मेरी पूनस टैंड रखने के लिए जगाई है मैं दीख रहे हुं ना नहीं दीख रहे हैं इसका कवर निकाल लेते हैं इसको और एक नाम बोलते हैं बहुत अच्रा नाम है इसको बोलते हैं किसको बोलते हैं किसको और नाम है इरोडी इरोडी इरूडी, इरूडी, इरूडी आप जाना सू, हमते की, जिसते जाना ने, कापुन टकें जा माला तो न वीडियो, आपको आपको शाक्तिया वादे, आने वीडिया वाटला ने, ये प्राज को आसे, चॉप करेंगे, तो थोड़ा मोटा मोटा काटके, बैर सब्सक्राइब कि इसको थोड़ा सा निरि करना है एएसा है कि इस तक चॉप बारे इतना काट नहीं है और फीर उसको चॉप करता निकाल नहीं है तो फिर हाद से काट नहीं है तक जिसको प्रदा दम एकड़ा तरआ पीकलष दों करने दम डारिक आठना तरआ है एक दम जोटा आलस लिए जार एय। इसलिए बारिक कर रहे क्योंकि हमें मुझ में वह एकदम प्याज नहीं लगना चाहिए एकदम बारिक आप पेस्ट करके नहीं डेले पेस्ट करेंगे तो पानी-पानी हो जाता तो इत्ता बारिक चॉप करना है इसको भी हम निकाल लेते हैं यहां प्रेट में कि चलो अब रिप्रेशन का अतक के पोजगी थी यह हो गया है मिर्ची का दर्दरा यह मिर्ची और लसुन का यह प्याज बीच में हमने ग्याप ले लिया तो यह लिया है थोड़ा सा मनुका रेजिन्स या फिर सुखेवल राक्षी रेजिन्स बोलते हां मुझे याद है कड़ाई करम करने रखी है बहुत जोर से हवारी है और यह हम इसमें डालेंगे तेल किता डाला है तेल बहुत कम चाहिए तेल गरम होने देंगे लेता है तो है लेता है ना ताकि बहुत दिन तक चले तिकाऊ मजबूत तूझे से चपाती बनाती है तिकाऊ मजबूत और वो हमारे पेट में टिकए बट जाती निगल दीर चलो तेल करम होगे के जी तुम हां होगे बोल रहे हैं तो इसमे डाला है थोड़ीrau सरसो राई सर्सो राई सर्सो राई देखो राई तढ़ रही है चटक रही है चटक मटक मटक मैं का दान्स करूँगे मैं यहां बैच ओ नहीं डहीं अभी noise pollution नहीं चाहिए हमको हमको सांती चाहिए कोई हमें सांती लाके दोरे बाबा अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सजीरा इस चीची प्याज प्याज और अब इसकी प्याज और अब इसकी नुटीची शया है अब शुटीचीची अब ता इसी प्याज आड़ा करते है उसकीचीची होतना यहांके लोगराबल तो प्याज बड़ना अध्राब पोलना हागदा स्वाज अनसार नमक आप चाहे तो इसमें काजू के चुटे चुटे तुकरे भी डाइए आप चुटे अपर्सनल रक्षी चाहे तो रखाइए अभी यह हो गया इसमें हमें यह हमारा घर में बहुत मिलेगा क्यूंकि हमारे घर में मैने में तीन बार नारियम खोडते हैं बगवाल के लिए का बमाशा को संकश्टी चतुर्थी को वह बच जाता है क्या करती हूं उसको ऐसे सुखा के बारिक करके फ्रीज में रख जेती हूं ख्रीजर में रखती हूं तो यह बहुत जिननों तक चलता है मामा कि अब हमने खोबरा डाला है इसमें इसको अच्छे से बून लेना है नारियल को उसमें से जूसे मतलब उसका जो आईल है वो सब निकलना चाहिए नारियल के इसको याने क्या बने पाउडर को हमें हलका सा गरम करना है जादा पकाना नहीं है हलका सा उसका चूटने लगी याने स्मेल नारियल के तेल का तो हम जाद की फेल में हलका सा शेख ना हं हमें नारियल के बुरा दे को समझ गई बच्चो इस दबे से ये फूल था ये अधा किलोग डबा है ये अधा किलोए थी अभी इसमे हम डाल देंगे ये उधिम पुतिम बीर ये तीन जूरी थी जो हमको पीच रुपए में शस्ती सस्ती मीनी बीच रुपए में तीन और बड़ी बड़ी लेकर आई तो इ और कर लिया है वाश किया तीन बार और उसे तरह अखाया है कि इस कपड़े में भी जल्दी सुपता नहीं तो कॉटन का कपड़ा लेना या बैग मिलती है कॉटन की सब्जिया रखनी की जो हमारे पास ने दिखाऊ दिखाईए उसमें डालते वाशिंग मशीन में ड्रायर पे गुमा लेना कि सरिफ एक मिनिट के लिए ज्यादा नहीं कि और उसको और इसमें थोड़ा सा भी काला हुआ खराब हुआ पीला हुआ पत्ता नहीं डालते नी तो यह खराब हो जाती है तो अच्छे-च्छे फ्रेश पत्ते ही लेना और जो खराब हो उसको निकाल लेना डंठल भी निकाल नादपूर में बहुत फेमस है यह यह हाइकोट है ना जिल्ला जिल्ला नहीं जिल्ला गहे तो इसे पाटोडी बोलते और बहुत फेमस है वहां की जिल्ला गए सब तो वहां पर यह खाके ही आते हैं और वह 25 रुपए में सिर्फ एक बड़ी देते हैं और थोड़ी कड़ी देते हैं तो कड़ी भी मैं बनाऊंगी इसके साथ पराज बारिज भी आ रही है थंड़ा भी है इसमें कोथी मीर कोबरा से जादा कोथी मीर लेना कोई-कोई लोग वहां पर जो है वो चने की डाल भी डालते भीगोगे वह अच्छी नहीं लगती वह कॉंटिटी कम रहता वहां कोथी मीर का और वो चने की डाल ललते हैं भीगोई-वी यह हो गया आपी बस इसको आंको ज्यादा पकाना नहीं है ऐसे खुला चोड़ देना अब गयास बंद कर दी है और मिक्स कर लिया है अच्छे से और इसे थंडा मुने देंगे यह आप ऐसे बना के थंडा करके फ्रीज में रब दो और जब चाहिए तब बढ़िया बना के खाऊ हम इसके लिए भी कवर बनाएंगे कवर मुझे पॉकेट पॉकेट जिसे ही कवर कि पॉकेट रही बनाते हैं वो पीका आठा जैसे बनाते ना वैसे बनाएंगे यहां आठा चन राया है यह बेशन चनी की डाल का बेशन घर में बनाया हुआ जो एक प्रदा बना दाल लेके लाए और फिर उसको चक्की पे भेजा पीसने के लिए तो यह घर कही बना हुआ हुआ जो रेडिमेट रहता है वह बॉब में पेसम होता है अच्छा लगा गर में पनाया वाशने में पीसा है अरे खोड़ा चावल का अटा डाल रहे है इस पियोने के लिए मैं या तेल गरम करने रख रही हूं तलने के लिए अटा को चांग दिए जो ट्रेडिशनल वड़ी होती है उसमें बेसन से बनाते हैं और आपको जादा क्रिस्पी चाहिए तो मैदे की भी बना सकते पर मैदा उत्ता हेल्दी नहीं होता जितना ये बेसन होता है अब हम इसमें डालेंगे तील एक कमद तील अचान पहर करके चांग नों मैं בार्म होताई जांगे क्रश करके अजवाई छोटी चमज मसाले वाले चमज से डालना है और तोड़ा चाट मसाला वहीं मसाले वाली चमज से एक एक चमज सब डालना है चाट मसाला स्वाइद हनुशार हमने चाट मसादा डालना है इस headlines स्धटाउप मcket tämä, इस बार नमक डालने में कन्जूसी कर नी है कि इसमें कि नमक कम ही डालना है तो कम डालना है जो हमने स्टार्टिंग में बनाई थी मिर्फियों और लेशन की चेक्ष इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको मोहन देना है तो मैंने यहां तेल गरम करने रखा है तो यह गरम होने के बाद हम इसमें मोहन डालेंगे तो फिर वो मन मोह ही नहीं हो जाएगा अब जाएगा इसमें आमशूर पाउडर सब मसाली वाली चममत से यूश करना है तोड़ा साथ आदा चममत घी कोदिया ख्रूपै कोदिया को कड्यान भाड़ा उओ करो कोको से थाप необходимо कोदियो कोद़ी कोद़ी कोद्चित पीट अपुचिता पाउली कोद़ी कोद्चित अधुचित फोडूचित आधुचित exc DR मुर्जा गया याद आगया याद आगया यह वाले पेशने से की फुल गया और मुर्जा गया चलो तेल भी गरम हो गया है अब हम मुहन डालेंगे हमने इसमें डाला है मुहन और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखो ओइल डालते पर इत्ता अच्छा स्मेल आ रहा है नो वह बेशन का जब हम चकली बनाचे तो कैसे जंजणी त्वासे तो तस्वासेता है जंजणी त्वासे तो चकली बड़ाता निकसा खमंग जंजणी पर चाहिए जंजणी टेस्ट लगते हैं हाँ अणी खमंग वासे तो हाँ चकली ची आठवन जाली आता लवकरच आपन चकली पन मढ़ो ना इसमें डालेंगे आदी चम्मस्त हल्दी कलर आने के लिए और इसको पानी से अच्छा सा आठा गून लेंगे थोड़ा थोड़ा डालेंगे बहुत तरह में डंगें आठा अमारा लब चुका है कि तकड़क हुआ देक ऐसा ही गाड़ा हाड बिजाना है और इस हाड बिजाना है जी मतलब पतला मत बिजाए जी तरह इसको दस मिनिट तक रेस्ट करने देंगे परना ये तोड़ जाएगी तूड़ जाएगी पूड़ जाएगी पूड़ जाएगी तस मिनिट के बाद आठे को ऐसे हमें मुसल लेना है गूतना है तो हम यहां यहां तर तयार हो गया और यह मैंने चावल काटा लिया है थोड़ा सा जो बेलते हैं उसको लगाने के लिए और इसमें हमने निकाल लिया है वह बैटर जो हम उसमें फिलिंग करेंगे और उदर तेल गरम हो रहा है चलो अभी हम छपाती बनाते हैं आप एक दो देख लो फिर बाद में हम आराम से बाकिए बनाएंगे कि यह तूट जाती है इसमें धीरे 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 प्यों हाँ कि अवाई ऑ मोड़ी नहीं आप पद्ली नहीं वालाना कि अच्छा करली जादा जादा नगा ने मज़िए राटी है अच्छा कर्णा दोटी से थोड़ी ज्यादा मोड़ी जैसे संवुसा को समुसा कि ज़रत रहता है नहीं समुसा को थोड़ा जाड़ा रहता न वैसे फिर इसको ऐसे फिलिंग करना है कि शेप आप अपने हिसाब से दीजिए हम जो ट्रेडिशनल है वो ही देते हैं कोई कैसे शेप देना है वो आप दे सकते हैं एक कटोरी में पानी ले लिया है और साइड से मुसको पानी लगा रहे है क्योंकि बैटर जो चपाती है वो चिपकनी चाहिए इसलिए हलक हातों से तोड़ा सा पानी लगाके अप उससे चिपका सकते हैं अ यहांसे इसे फोल्ड किया पानी लगाना इसको फिर यह इसको यह कोने दबाना इसको यह कोने दबाना इसको इससे उठाके फोल्ड कर देना पुड़ाची वाड़ी है कहीत नहीं राप पुड़ाचा वड़ी है कि मैं देखो ऐसे जलीका गरव तेल विरम हो गया अब इसमें हम डालेंगे थाली थाली ली है टीशू पेपर रख दिया है चारो तरफ से तेल लगा लेना और पीछ में यह डालना शारो निसका और यह वड़ी को ऐसे पल्टा देना एक साइट से हलकी से पकने के बाद दूसरी साइट से पकेंगी और थोड़ा चिपकाते समय आच्छे से चिपकाना क्योंकि अगर वो तेल में फ्राय करते समय फूड़ गी तो जो तो सारा बैटर बाहर आ जाएगा इसलिए चिपकाते समय थोड़ा पानी और अच्छे से बाइंड होना चाहिए ऐसे चिपकाईए और उसे हलके हातों से फ्राय कर लीजे धीमी आज पे एकदम आज बड़ी नहीं रखनी है नहीं तो पापड़ी भाहर से पक जाएंगी अंदर का नहीं बराबर फ्राय होंगा इसलिए धीमी या फिर मीडियम गैस पे इसी तरह साड़ी बढ़िया बना लेंगे और उसे फ्राय कर लेंगे हलका गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों तरफ से हमें उसे अच्छे से सेख लेना है हमारी बड़िया बनके तयार है आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं एक दो दिन के लिए अच्छे पैक टाइट कंटेनर में और आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं मैंने कड़ी नहीं बनाई है मैंने इसे दाई के साथ सर्फ किया है आप चाहे तो कड़ी के साथ भी बना सकते हैं देखिए सब खाना बनने के बाद कुछ भी बनाने के बाद ऐसा होता है किछन का हाल कि सारी बना ली है जितना हमने बैटर बनाया था मतलब जो यह आठा लगाया था उत्तर इसका बना लिया इसको अब हम फ्रीज में रख देंगे डखें जावा में बनाना या तब बनाएंगे निक्स टाइंग तो यह जो बच्ची है उसको अब मैं यहां स्टोर करके रखती हूँ एक डगे में पर इसे थंडा होने देना गरम-गरमी स्टोर नी करना एक टीश भी पर नीचे रखना इस वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चानल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए और घर मेरे यह सुरक्षित रहिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाइब बाइब ल।